सोशल मीडिया पर ऐसी खबर सामने आ रही थी कि हो सकता है कि खेसारी लाल यादव और पावर स्टार Pawan Singh की मुलाकात होने वाली है और ये दोनों स्टार एक साथ मिलकर आपसी समझौता करने वाले हैं। अब ऐसा क्यों? क्योंकि पवन-खेसारी भोजपुरी के दो बड़े धरोहर हैं। इन दोनों बड़े सुपरस्टार को भोजपुरी इंडस्ट्री का स्तंभ कहा जाता है, इनको भोजपुरी का पिलर माना जाता है। लेकिन हर आए दिन इन दोनों सुपरस्टार के बीच नए नए विवाद होते रहते हैं। इनके फैंस भी कई बार आपस में लड़ जाते हैं और अब तो इन दोनों स्टार के यूट्यूबर्स भी आपस में लड़ना शुरू कर दिए हैं, जिसकी वजह से भोजपुरी इंडस्ट्री की काफी बदनामी होती है। भोजपुरी के छोटे छोटे कलाकारों का कहना है कि खेसारी पवन के विवाद के चक्कर में हम लोगों को बहुत परेशानी होती है, पब्लिक इन्हीं के विवाद में उलझ कर रह जाती है। ऐसे में हमारे गाने, हमारी फिल्में दर्शकों तक पहुंच नहीं पाती हैं और हमारे गानों पर अच्छा खासा व्यूज नहीं आता। ऐसे में अपने आपसी विवादों को लेकर भोजपुरी हिट मशीन और भोजपुरी पावर स्टार Pawan Singh एक साथ बैठकर आपस में बातचीत करने वाले हैं, यानी इन दोनों का मिलन होने वाला है, अपने विवादों पर बातचीत होने वाला है। ये दोनों बड़े सुपरस्टार आपसी समझौता करने वाले हैं। बाकी इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो किसी को नहीं पता और ना ही पवन-खेसारी की टीम की तरफ से इस बात पर कोई मुहर लगाया गया है। लेकिन सोशल मीडिया पर एक और खबर काफी जोर शोर से चल रही है कि कल लखनऊ में एक अवार्ड शो होने वाला है, जहां भोजपुरी पावर स्टार Pawan Singh और भोजपुरी हिट मशीन Khesari Lal Yadav और भोजपुरी क्वीन बिहार की शेरनी कही जाने वाली अक्षरा सिंह भी आने वाली हैं। हालांकि देखा जाए तो ये तीनों एक दूसरे के विरोधी हैं। हालांकि अगर इस खबर में वाकई सच्चाई है और कल वाकई लखनऊ में ऐसा कुछ होने वाला है तो ये भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि Pawan Singh और अक्षरा सिंह के ब्रेकअप के बाद, Pawan Singh और खेसारी लाल यादव के पहले विवाद के बाद ऐसा भोजपुरी इंडस्ट्री में पहली बार होने वाला है जब Pawan Singh, अक्षरा सिंह और खेसारी लाल यादव किसी अवार्ड फंक्शन में एक साथ होने जा रहे हैं, एक दूसरे को फेस करने जा रहे हैं, एक दूसरे से मिलने वाले हैं। क्योंकि इससे पहले जितने भी अवार्ड शोज हुए हैं उसमें खेसारी लाल यादव कहीं जाते हैं तो कहीं Pawan Singh नहीं जाते हैं, जहां Pawan Singh जाते हैं वहां खेसारी किसी बहाने से नहीं जाते हैं और ऐसा ही सेम अक्षरा सिंह के साथ भी होता है। लेकिन बताया जा रहा है कि लखनऊ वाले अवार्ड शो में कल भोजपुरी के सारे कलाकार को इन्वाइट किया गया है और इस अवार्ड फंक्शन में भोजपुरी के सारे कलाकार आने वाले हैं। बाकी कल भोजपुरी इंडस्ट्री में नया लकीर खींचने वाला है, कल भोजपुरी इंडस्ट्री में नया इतिहास रचा जाएगा। ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर इसलिए जोर शोर से चल रही हैं क्योंकि कल राजधानी लखनऊ में भोजपुरी हिट मशीन खेसारी लाल यादव और भोजपुरी पावर स्टार Pawan Singh का मिलन होने वाला है और खेसारी पवन का मिलन कोई व्यक्तिगत मिलन नहीं होगा, एक बंद कमरे में बैठकर चार दीवारी के बीच नहीं होगा, बल्कि ये दोनों सुपरस्टार कल लखनऊ में होने वाले अवार्ड फंक्शन में इनवाइट किए गए हैं और इसी अवार्ड फंक्शन में अपने अपने आपसी विवाद के बाद खेसारी लाल यादव और पावर स्टार Pawan Singh एक साथ मिलने वाले हैं। बाकी हम आपको याद दिला दें कि हमने आपको दो तीन महीने पहले भी बताया था कि एक भोजपुरी इंडस्ट्री में बहुत बड़ा अवार्ड शो होने वाला है जो कि राजधानी पटना में होगा। लेकिन सोशल मीडिया पर कल से ऐसी खबर सामने आ रही है कि इस बार जो भोजपुरी में अवार्ड शो होगा वो पटना में नहीं बल्कि लखनऊ में होने वाला है।
जहां भोजपुरी के सारे बड़े कलाकार को इनवाइट किया गया है, चाहे वो खेसारी लाल यादव हो, भोजपुरी क्वीन अक्षरा सिंह हो, पावर स्टार Pawan Singh हो या कोई भी हो, कल सबका सामना एक दूसरे से लखनऊ वाले अवार्ड शो में होने वाला है। बाकी अगर इस खबर में सच्चाई है, कल वाकई अगर भोजपुरी इंडस्ट्री का कोई बड़ा अवार्ड शो लखनऊ में होने वाला है तो ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि जब खेसारी लाल यादव और Pawan Singh सामने से एक दूसरे को देखेंगे तो उनका रिएक्शन क्या होगा। ये देखना दिलचस्प होगा कि ब्रेकअप के बाद अक्षरा सिंह और Pawan Singh एक दूसरे को कैसे फेस कर पाते हैं। ये देखना होगा कि पवन-खेसारी का प्यार सिर्फ कैमरा और इंटरव्यू के सामने का प्यार है या दोनों सच में एक दूसरे को भाई मानते हैं, क्योंकि पवन हो या खेसारी, कैमरे के सामने तो खूब कहते हैं कि हम दोनों एक दूसरे से जब भी मिलते हैं तो गले ही मिलते हैं, हम दोनों आपस में भाई भाई हैं। अभी हाल ही में Pawan Singh ने अपने इंटरव्यू में कहा है कि खेसारी मेरा छोटा भाई है। ऐसे में हर कोई ये देखने के लिए बेताब है कि कैमरा के सामने भाईचारा दिखाने वाले पवन-खेसारी, कैमरे पर गले मिलने की बात करने वाले पवन-खेसारी कल जब लखनऊ में मिलते हैं तो वाकई अपने आपसी विवाद को भूलकर, अपने ईगो को साइड रखकर, अपने स्टारडम से झुककर, अपने घमंड को किनारे करके एक दूसरे से गले मिलते हैं या नहीं। बाकी आज से ये खबर सामने आई है, तब से Pawan Singh और खेसारी लाल यादव के फैंस इस बात का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं कि पवन-खेसारी के एक होने की खबर आखिर कब सामने आएगी, क्योंकि हर कोई चाहता है कि पवन-खेसारी का विवाद समाप्त हो जाए, ये दोनों भाई एक दूसरे से मिल जाएं और यही भोजपुरी इंडस्ट्री के लिए अच्छा भी होगा, क्योंकि अगर पवन-खेसारी एक साथ आते हैं तो हमारी भोजपुरी इंडस्ट्री आगे होगी, दोनों स्टार मिलकर एक साथ काम करेंगे या कोई फिल्म करते हैं तो हमारे भोजपुरी इंडस्ट्री का नाम होगा। ऐसे में अब तो कल ही पता चल पाएगा कि पवन-खेसारी लखनऊ वाले अवार्ड फंक्शन में मिले तो क्या हुआ, इन दोनों भाइयों का रिएक्शन कैसा रहा। बाकी इस खबर से जुड़ी कोई नई जानकारी, कोई नया अपडेट सामने आएगा तो हम आपको जरूर बताएंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।